हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं आसाही इंडिया ग्लास इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने है। Quarter four F Y twenty three का स्टैंडअलोन रिजल्ट है। सारी अमाउंट वो लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर में ten thousand three sorry one lakh three thousand nine hundred twenty three lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade and अलग अलग एक्सपेंसेस को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस है ninety two thousand three hundred forty four lakh rupees का देखने को मिल जाता है। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाते हैं। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो यार कंपनी का यहाँ पर से नेट प्रॉफिट है वो टैक्स एंड एक्सपेंस आइटम काटने के बाद six thousand nine hundred fifty four lakh rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में कंपनी के नेट प्रॉफिट्स में लगातार गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। कंपनी के अर्निंग पर शेयर ईपीएस की बात करें तो वो यहाँ पर से two point eight six rupees पर ट्रेड हो रहा है। अर्निंग पर शेयर भी कंपनी के तेजी से कम होते हुए नजर आ रहा है। तो ये एक यहाँ पर कंपनी को लेकर सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। अभी यहाँ पर से इस कंपनी के जो यहाँ पर नेट प्रॉफिट्स है वो अचानक से तेजी से यहाँ पर क्यों कम हो गए, इसके पीछे का रीज़न ये है कि कुछ यहाँ पर से आ, देखो कंपनी का देखो ऑपरेटिंगली देखने जाएंगे ना तो यार कंपनी ने यहाँ पर से नेट प्रॉफिट में उतनी बड़ी गिरावट नहीं दिखाई है। बाकी यार एक गिरावट तो है, पर इस कंपनी के अंदर कुछ यहाँ पर अलग अलग टैक्स ऐड होने की वजह से कंपनी के ओवरऑल यहाँ पर नेट प्रॉफिट्स कम हो चुके हैं। मैं तो आप लोगों को एक ही चीज़ बोलूँगा, कंपनी का रिजल्ट कुछ खास अच्छा नहीं रहा है, कंपनी के शेयर में गिरावट आ सकती है short term and medium term में, इसलिए इस कंपनी के शेयर में प्रॉफिट में हो तो प्रॉफिट को बुक करके चलना short term and medium term के इन्वेस्टर्स के लिए ये सलाह है। बाकी यार इस कंपनी ने अपने शेयर होल्डर्स को दो रुपये पर शेयर का डिविडेंड भी अनाउंसमेंट किया है, जिसकी record date and ex date company आने वाले एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर कंपनी बता देगी। एनुअल जनरल मीटिंग का यहाँ पर डेट है वो यहाँ पर अठारह सितंबर दो हज़ार तेईस देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो जो यहाँ पर इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टेड हो तो ये कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें थी जो आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.